gaya से एक प्रेम प्रसंग का मामला सामने आया है। उपेंद्र रविदास नामक युवक का एक विधवा महिला जिसके दो बच्चे हैं, उसके साथ करीब 2 वर्षों से प्रेम प्रसंग चल रहा था। 10 जून रात्रि में दोनों आपत्तिजनक स्थिति में पकड़े गए, जिसके बाद महिला की सास ने police को इन्फॉर्म कर दिया। जिसके बाद महिला हेल्प डेस्क प्रभारी प्रशिक्षु एसआई नेहा कुमारी, सिपाही बबीता कुमारी, अनीता कुमारी के प्रयास से दोनों प्रेमी का अंतरजातीय विवाह थाना परिसर के शिव मंदिर में करा दिया गया।
एक प्रेम विवाह करवाए हैं
जी,
बताएंगे उसके बारे में?
दोनों एक दूसरे मतलब लड़की विधवा थी, एक दूसरे को प्रेम प्रसंग हुआ, दोनों अंतर marriage इंटरकास्ट शादी करवा दिए। लड़की की महिला के दो बच्चे थे, लड़का एक्सेप्ट दोनों को तैयार हुआ, शादी करवाए तो हम लोग राजी खुशी दोनों थे, तो दोनों को शादी।
कौन सा थाना में हुआ?
बुनियादगंज थाना,
क्या नाम हुआ आपका?
PSI Neha Kumari.
आपका बेटा पुतोह अभी आया है, तो दोनों को मंदिर में शादी हुआ, तो दोनों को मन से अपना रहे हैं ना आप लोग?
हाँ सर।
हाँ, कोई तकलीफ नहीं ना होगा?
हाँ सर। नहीं सर।
दो बच्चा है, उसको भी कोई दिक्कत नहीं ना आएगा?
कुछ नहीं दिक्कत होगा।
झारखंड बिहार की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए देखिए न्यूज 22Scope अब जियो टीवी पर भी उपलब्ध। इसके अलावा तमाम बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी उपलब्ध है। बिहार में सिटी केबल पर चैनल नंबर 232 पर देखें लेटेस्ट खबरें और डाउनलोड करें प्ले स्टोर से न्यूज 22Scope app.
Munger के तारापुर थाना क्षेत्र में ग्रामीणों ने पानी की समस्या को लेकर घंटों सड़क जाम कर दिया, जिससे लंबी गाड़ियों की जाम लग गई। आपको बता दें कि पानी की समस्या को लेकर ग्रामीण काफी आक्रोशित नजर आ रहे थे, जिसके कारण तारापुर संग्रामपुर मुख्य पथ लगभग 1 किलोमीटर तक सड़क के दोनों ओर गाड़ियों की लंबी कतार लग गई, जिससे आवागमन भी बाधित हुआ। सड़क जाम कर रही ग्रामीण महिलाओं ने बताया कि एक वर्ष से बिहमा पंचायत के वार्ड नंबर 9 में pani ki killat है और एक जगह पर पीएचडी विभाग का नल लगाया गया है, जहां गांव के ही संजय सिंह के घर के आगे लगे चापाकल को अवैध रूप से कब्जा कर समरसेबल मोटर डालकर घर के अंदर कनेक्शन कर लिया है, जिसके बाद जाम की सूचना पर पहुंचे तारापुर प्रखंड विकास पदाधिकारी संजय कुमार ने ग्रामीणों को समझा बुझाकर शांत कराया और जाम।
अथी करी के समरसेबल करी के अंदर करी ले छै। एक साल से कहलिए मुखिया के, सरपंच के, कोई सुनवाई नहीं।
क्या बोलता है सर?
बोलता है कि होगा ठीक।
हाँ, बोलता है कि सबको फोन किए, कोई नहीं आता है ठीक करने के लिए। मुखिया जी कल बोला है।
अच्छा, ये समरसेबुल कौन डाल लिया है?
संजय सिंह।
संजय सिंह डाला है। चापाकल में डाल दिया है।
हाँ, चापाकल में डाल के अंदर कर लिया है।
अच्छा, क्या नाम?
सरकारी दिया था।
समरसेबुल को घर करी ले छै आरो हमरा के पानी ली व्याकुल छै, हमरा के चूर पानियो नहीं। समरसेबुल सरकार देलकै, सब भर पियले कि एक आदमी पियले।
के लल छै घर में?
यही घर वाला, अगला घर वाला।
की नाम छै?
संजय सिंह।
संजय सिंह नाम छै।
हाँ।
वही चापाकल में समरसेबुल डाली देने छै।
समरसेबुल सरकार डालले छै आ वहाँ अंदर करी ले छै, हिना लोग पानी।